हेलो दोस्तों, Gate Smashers में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं read after write data hazard, और इस वीडियो में हम read after write data hazard के बारे में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, and please press the bell button ताकि आपको सारी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो स्टार्ट करते हैं read after write data hazard. मैंने जैसा कि Data Hazard के बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बनाई थी जिसमें इंट्रोडक्शन टू Data Hazard मैंने डिस्कस किया था, तो यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला HAZARD है that is read after write hazard, या जिसको हम जनरली बोलते हैं read after write डिपेंडेंसी। सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे एग्जांपल से देखते हैं इसको। Let's say R one plus R two and the result is saved in R three। मतलब मेरे पास एक instruction वन है, instruction वन, और instruction वन है कि R one plus R two register की वैल्यू को हम आर थ्री रजिस्टर में सेव कर रहे हैं, और एक instruction है टू, और उस instruction में let's say R three plus R four और उसकी वैल्यू को let's say हम सेव कर रहे हैं आर फाइव में। इस तरीके से हमारे पास दो instructions जो है वो दे रखी है, I one and I two. सबसे पहले अगर हम बात करें read after write का मतलब क्या है कि ऑलरेडी हमने I one के अंदर क्या कर रहे हैं, इन दोनों वैल्यूज को सम करके, मतलब इन रजिस्टर्स में जो भी हमारे ऑपरेंड पड़े हैं उन ऑपरेंड को हम सम करके फाइनली डेटा को राइट कर रहे हैं आर थ्री के अंदर, और आई टू instruction के अंदर हम आर थ्री को रीड कर रहे हैं और उसकी वैल्यू को ऐड करके फाइनली सेव कर रहे हैं आर फाइव में। तो यहां पे अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। वो प्रॉब्लम कब क्रिएट होगी कि इन दोनों का सम, आर वन और are to का सम हमने अपडेट अभी किया नहीं आर थ्री में, और उससे पहले ही हमने आर थ्री में रीड कर लिया, मतलब आई टू के अंदर हमने आर थ्री को रीड कर लिया। इस टाइप की जो डिपेंडेंसी है उसको बोलते हैं read after write डिपेंडेंसी। और यहां पे अगर आप ध्यान से देखो, let's say कि हमारे पास फोर स्टेजेस pipelining का एग्जांपल ले लेते हैं। फोर स्टेज pipelining का मतलब है let's say instruction fetch and decode, operand fetch, execute and write back. आप चाहे फाइव स्टेज pipelining का भी एग्जांपल ले सकते हो। Let's say कि हमारे पास फोर स्टेज pipelining है और उसके अंदर हमने सबसे पहले I one instruction को एग्जीक्यूट किया। सबसे पहले हम क्या करें, instruction को फेच किया, डिकोड किया, फिर ऑपरेंड को फेच किया, एग्जीक्यूट किया, एंड जो रिजल्ट है वो हमने राइट बैक कर दिया डेटा के अंदर। जो भी जहां पे भी हमने राइट बैक करना है, जैसे यहाँ पे हम आर थ्री के अंदर राइट बैक कर रहे हैं तो फाइनली हमने वैल्यू को राइट बैक किया। अब यहाँ पे देखो, अगर I one instruction की बात करें, सबसे पहले हमने I one को फेच किया, डिकोड किया, फिर ऑपरेंड को फेच किया, मतलब आर वन और are to को यहाँ पे फेच किया, एग्जीक्यूट किया, दोनों को प्लस किया और फाइनली राइट बैक किया इन दोनों के सम को। मतलब जो आर थ्री है वो आर थ्री को फाइनल आउटपुट अपनी कहां पे मिलेगी, आर थ्री को अपनी फाइनल आउटपुट मिलेगी राइट बैक करने के बाद। मतलब इस स्टेज के बाद यहां पे आर थ्री में वैल्यू जो है वो फाइनली अपडेट होगी। लेकिन हमने क्या किया, इंस्ट्रक्शन टू को भी स्टार्ट कर दिया। जैसा कि हम pipelining में करते हैं, हमने इंस्ट्रक्शन टू को यहाँ पे स्टार्ट किया, तो इंस्ट्रक्शन टू को हमने यहाँ पे फेच किया, डिकोड किया और इसके बाद हमने ऑपरेंड को फेच किया, लेट से उसके बाद हमने एग्जीक्यूट किया और फाइनली हमने राइट बैक कर दिया रिजल्ट को। अब यहाँ पे देखो ध्यान से, इंस्ट्रक्शन को फेच किया, डिकोड किया, मतलब आई टू को फेच कर दिया, डिकोड किया और ऑपरेंड को फेच किया। ऑपरेंड को फेच करने का मतलब है हमने इस टाइम ड्यूरेशन पे इस टाइम ड्यूरेशन पे हमने आर थ्री और आर फोर की वैल्यू को फेच कर लिया, मतलब आर थ्री ऑपरेंड की वैल्यू को हमने यहाँ पे फेच कर लिया। लेकिन आप ध्यान से देखो आर थ्री की वैल्यू जो है वो अपडेट कहां पे हो रही है, आर थ्री की वैल्यू इस पॉइंट पे अपडेट हो रही है, मतलब इस टाइम के बाद आर थ्री को अपनी फाइनल वैल्यू मिलेगी जो इन दोनों को ऐड करने के बाद अपडेट होगी। लेकिन उस अपडेट से पहले, उस राइट से पहले हमने क्या कर लिया, रीड कर लिया आर थ्री की वैल्यू को इस पॉइंट पे। तो इस टाइप की डिपेंडेंसी को हम क्या बोलते हैं, read after write dependency. और यहां पे ऑब्वियसली कहीं ना कहीं डेटा इनकंसिस्टेंसी की प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि ये आर थ्री की वैल्यू कौन सी है, वो वैल्यू है जो I one ने अभी तक अपडेट किया ही नहीं, यानी कोई पुरानी वैल्यू के ऊपर ये काम कर रहा है या जिसको आप बोल सकते हो रॉन्ग वैल्यू के ऊपर ये काम कर रहा है। तो यहां पे कहीं ना कहीं मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहां पे हमें स्टॉप करना पड़ेगा आई टू की एग्जीक्यूशन को, मतलब हमने यहां पे हमें स्टॉल क्रिएट करने पड़ेंगे ताकि हम आई टू को कहां पे स्टार्ट कर सकें, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम आई टू को स्टार्ट कर सकें, मतलब इसको फेच करें, डिकोड करें और फिर ऑपरेंड को फेच करें, ताकि जब इस पॉइंट पे ऑपरेंड फेच करेंगे तो यहां पे मेरे पास आर थ्री की वैल्यू कौन सी आएगी जो यहां पे अपडेट होगी, क्योंकि इस पॉइंट पे ऑलरेडी वो अपडेट हो चुकी है। तब जाके आप कह सकते हो कि यस फाइनल वैल्यू हमें यहां पे मिलेगी। तो या तो हम ऑपरेंड फॉरवर्डिंग का मेथड यूज करते हैं या फिर आप यहां पे स्टॉल क्रिएट करके, मतलब ऑब्वियसली कहीं ना कहीं अब स्टॉल क्रिएट होंगे तो परफॉर्मेंस पे भी फर्क पड़ेगा और सी पी आई की वैल्यू जो हम वन क्रिएट करते हैं, आइडल कंडीशन में हम चाहते हैं कि हर एक क्लॉक पल्स में एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो, वो नहीं हो पाएगी क्योंकि हमें यहाँ पे कहीं ना कहीं डिले जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा ताकि हम वैल्यूज को प्रॉपरली रीड कर सकें। तो ये एक्चुअल में एग्जांपल है किसका, read after write data hazard का। और अगर आपको कोई भी एक क्वेश्चन आता है, उस क्वेश्चन में अगर आपको फाइंड आउट करना है कि रीड आफ्टर राइट है या नहीं, उसके लिए एक सिंपल सा मेथड है। आपको करना क्या है, आपको डोमेन एंड रेंज दो चीजें आप फाइंड आउट कर लो। डोमेन एंड रेंज का मतलब क्या होता है कि डोमेन हम कंसीडर करते हैं जहां से वैल्यू को हम इनपुट ले रहे हैं, मतलब जहां से हम इनपुट ले रहे हैं वो डोमेन है, और जहां पे हम स्टोर कर रहे हैं वैल्यू वो आपकी रेंज है। जस्ट फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे इसको ऐसे इस तरीके से ले लेते हैं, मतलब अगर हम बात करें यहाँ पे I one instruction की, तो I one instruction में डोमेन क्या बनी, मतलब कहां से हम इनपुट ले रहे हैं, ऑपरेंड की वैल्यू कहां से आ रही है, आर वन और are to में से आ रही है। तो आर वन और are to मेरे क्या हो गए, डोमेन हो गए I one के अंदर। और फाइनल वैल्यू हम कहां पे सेव कर रहे हैं, मतलब डेस्टिनेशन क्या है, डेस्टिनेशन है आर थ्री, तो आर थ्री आपका क्या हो गया, रेंज हो गया I one का। ऐसी अगर हम बात करें आई टू की, तो आई टू के केस में हमारे पास जो डोमेन है वो क्या बनी, R three and R four, क्योंकि हम वैल्यूज को ऑपरेंड को कहां से ले रहे हैं, आर थ्री और आर फोर से, और फाइनल वैल्यू कहां पे स्टोर कर रहे हैं, डेस्टिनेशन क्या है आपका आर फाइव। इस तरीके से अगर आप इसको लिख लेते हो और फाइनली आपको फाइंड आउट क्या करना है, अगर आपके जो I one मतलब I one के अंदर जो आपकी रेंज है, I one के अंदर जो आपकी रेंज वैल्यू है और आई टू के अंदर जो आपकी डोमेन वैल्यू है, अगर इन दोनों में से कुछ भी, इन दोनों में अगर कुछ भी कॉमन है, मतलब इनका अगर intersection not equal to five है, मतलब not equal to zero है, इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ कॉमन अगर आता है तो यानी आप क्या बोल सकते हो, ये read after write data hazard है। रीजन क्या है उसका, I one जो है वो आई टू से पहले होनी चाहिए, ऑब्वियसली I one जो है वो आई टू से पहले एग्जीक्यूट हुई है, और इसके अंदर जो हमारी रेंज है, रेंज का मतलब है इसकी वैल्यू are three और डोमेन जो आई टू की, आई टू में डोमेन में देखो आर थ्री, तो आर थ्री और इन दोनों में कुछ ना कुछ कॉमन है, यस I one की रेंज में क्या है आर थ्री है और आई टू की डोमेन में क्या है आर थ्री are four, तो देखो इन दोनों में कुछ ना कुछ कॉमन है, यस कॉमन क्या है आर थ्री, यानी not equal to five आ गया, ट्रू। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रीड आफ्टर राइट डिपेंडेंसी। तो इस टाइप के आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल सकते हैं जहां पे आपको पता करना होता है कि आपको क्वेश्चन में दिया होगा, अलग अलग इंस्ट्रक्शंस दी होंगी और उसको आपको फाइंड आउट करना है कि कितनी इसमें रीड आफ्टर राइट डिपेंडेंसी है या राइट आफ्टर रीड है या राइट आफ्टर राइट है, वो हम फर्दर वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये आपको यहां से पूरी वीडियो में आपको पूरी डिटेल में पता लग जाएगा कि रीड आफ्टर राइट डिपेंडेंसी होती क्या है या रीड आफ्टर राइट hazards क्या होते हैं। Thank you.